जय हिंद दोस्तों, Tyagi Trading Tips में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात होने वाली है मार्केट के अंदर आखिर गिरावट कब रुकेगी, लगातार गिरावट ही क्यों देखने को मिल रही है, उसके पीछे का कारण क्या है। लगातार डेली बेसिस पे आपको बताया भी जाता है, फिर रिपीट किया जाएगा ताकि आपको ऐसा ना लगे कि इस चैनल से हमें वो अपडेट नहीं मिल रहा जो इम्पोर्टेंट अपडेट है। हमें गिरावट का कारण नहीं पता चल रहा है, वो अपडेट पता नहीं चल रहा जो मुख्य अपडेट है। डेली बेसिस पे आपको बताया जाता है कि गिरावट का कारण क्या है। ठीक है, एक ऐसा शेयर भी आपको बताने वाला हूँ जहाँ पर FIIS लगातार माल बेच रहे हैं। वहीं पे FIIS एक ऐसी कंपनी है, ऑटो सेक्टर की कंपनी है, अभी कोई खास तेजी उसके अंदर नहीं बनी है और पिछले तीन चार साल से लगातार उसके अंदर खरीदारी कर रहे हैं, पिछले दो साल से लगातार खरीदारी कर रहे हैं। तो क्या देखिए, तेजी उस शेयर के भी अंदर बनी है, लेकिन उतनी तेजी नहीं बनी जितनी बननी चाहिए। ये ऐसा ही काम करते हैं, दो दो साल तक खरीदते हैं, उसके बाद तेजी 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 करते हैं और उसके बाद एक डेढ़ साल तक बेचते हैं। कोई समझ ही नहीं पाता है, सेबी भी नहीं समझ पाता है क्या चल रहा है स्टॉक मार्केट के अंदर। और कभी-कभी किसी शेयर को इतनी तेजी से भगा दिया जाता है कि कोई समझ नहीं पाता। ठीक है, थोड़ी सी तेजी बनती है फिर गिरावट हो जाती है, समझ में किसी की कुछ नहीं आ रहा। देखिए, सबसे पहला तो कारण आप ये समझिए कि FIIS लगातार माल बेच रहे हैं। ऐसा नहीं कि वे खरीद नहीं रहे हैं, खरीद भी रहे हैं। आज 9,300 करोड़ का माल उन्होंने खरीदा है, बेचा कितना है 12,740 करोड़ का। बस यही सबसे बड़ी दिक्कत है कि 12,740 करोड़ का बेचते तो डेली ही हैं, खरीदते भी डेली हैं। अगर ये नेट निगेटिव ना हो तो अच्छा रहता है। तो आज इन्होंने कितना माल बेचा है, 3,404 करोड़ का। कितना? 3,404 करोड़ का। उसके विपरीत अगर हम देखने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, तो DIIs की अगर बात करते हैं तो 11,240 करोड़ का माल इन्होंने खरीदा है और इन्होंने बेचा कितना है, 9,400 करोड़ का। तो यहाँ पर खरीदारी दोनों ही कर रहे हैं, दोनों ही माल बेच रहे हैं, इसी को मार्केट कर कहते हैं। ठीक है, तो इस समय बहुत सारे शेयर्स हैं जो आपको समझ में नहीं आ रहा, आपको लग रहा है ये तो गिरा हुआ है, मैंने खरीद लिया तो भाग ही नहीं रहा है। धीरे धीरे हो सकता है आप उस शेयर से थक चुके हो और बड़ा प्लेयर उसके अंदर खरीदारी कर रहा हो। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको समझ में आ जानी चाहिए। ठीक है, तो आज की डेट क्या है, आठ आठ, आज भी इन्होंने 3,404 करोड़ का माल बेच दिया है। ठीक है, तो ये इनका बेचना ही मार्केट को गिरा रहा है। जी ऐसा क्यों, चलिए दिखाता हूँ आपको। डेली बेसिस पे आपको ट्रैक करना जरूरी है। आज बता दिया आपको लगभग 3,200 करोड़ का माल बेचा है। कल कितना बेचा था, 7 नवंबर को 4,800 करोड़ का। पता चलना चाहिए आपको कि मार्केट के अंदर गिरावट क्यों हो रही है। तो FIIs ने 6 तारीख को कितना बेचा था, 4,400 करोड़ का। 5 तारीख को कितना बेचा था, यहाँ पे देख लीजिए 2,500 करोड़ का। 4 तारीख को 4,300 करोड़ का। 1 तारीख को 2,111 करोड़ का माल बेचा।
211 करोड़ का माल बेचा। इकतीस अक्टूबर को देखिए 5,813 करोड़ का। कोई सा भी डे उठा के आप देखिए, इस चीज़ को देखते चले जाइए। मैं नीचे की तरफ स्क्रॉल कर रहा हूँ, ये ग्रीन ही आपको रेड ही रेड दिखाई देगा, इधर की तरफ आपको माइनस दिखाई देगा, मतलब उतना माल इन्होंने बेचा है। ठीक है, तो देख लीजिए किसी भी तारीख का उठा के देखिए, एक अक्टूबर से लेकर अभी तक इन्होंने कितना माल बेच दिया है ये भी आपको मालूम होना चाहिए। कितना माल बेचा, एक लाख चौदह हजार करोड़ का माल बेच चुके हैं, जो कि अभी तक इन्होंने किसी भी एक मंथ में इतना माल नहीं बेचा है। अभी भी आप नवंबर के अंदर देखेंगे सोलह हजार करोड़ का माल बेच चुके हैं। कभी अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो अगस्त में सिर्फ इन्होंने इक्कीस इक्कीस हजार करोड़ का माल बेचा था, सिर्फ इक्कीस हजार करोड़ का माल नेट। ठीक है, उससे पहले देखिए कभी बेचते थे तो उसके बाद खरीदारी करना शुरू कर देते थे। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि जैसे कि इन्होंने दो महीने के अंदर लगातार बिकवाली करी तो उसके अगले बार खरीदारी करी, वो भी कम। समस्या बड़ी वाली बात यह है कि ये बेच ज़्यादा रहे हैं, खरीदते कम है, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर उतनी तेज़ी नहीं बन रही है। ठीक है, तो अभी हाल फिलहाल में आपने देखा नीचे की साइड में मार्केट गिरा हुआ था, इन्होंने खरीदारी करी, उसके बाद अब ये देखिए बेचना शुरू कर दिया इन्होंने। ठीक है, तो इनका सिर्फ एक ही फंडा है, शेयर को गिराना है, सस्ते दाम पे खरीदना और महंगे दाम पर आपको बेचना है। तो आपको क्लियर हो गया कि आज, आज जो आपका शेयर गिरा है या पिछले महीने में जो ज़बरदस्त आपकी गिरावट देखने को मिल रही है, आपका पोर्टफोलियो लगातार निगेटिव निगेटिव ही जा रहा है, आपका शेयर बिल्कुल भी रुक नहीं रहा है। आप एवरेज बनाने की भी कोशिश कर रहे हैं, खरीद के आप थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी सी तेज़ी बनती है फिर गिरावट हो जाती है। तो समझ में आ गया उसका रीज़न, ये रुक नहीं रहे हैं। और दूसरी बात, जब ये रुकते नहीं है तो दिक्कत किसे आती है जी, किसको? रिटेल निवेशक को। उसको गुस्से में उसका मुँह लाल हो जाता है, वो कहता नहीं मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मेरा PROFIT था एक लाख, इस समय दस हज़ार दिखाई दे रहा, बेचो, नहीं रुकूंगा मैं। वो सारा का सारा पोर्टफोलियो बेच देता और प्रेशर बन जाता है। और इसमें क्या है कि जो एक ट्रेडर रहता है, ट्रेडर रहता है ना इंट्राडे वाला, उसको मालूम है करना क्या भाई, मार्केट गिर रहा सीधा ऊपर सेल मारो, नीचे खरीदना है सीधा सीधा। कुछ कष्ट हो रहा है इस समय मार्केट को, पहले पहले पता है ये शेयर गिरेगा वो शेयर गिरेगा, इतनी सारी लंबी लिस्ट है। ठीक है, चार शेयर में भी ट्राई करा तो ऊपर से धीरे धीरे स्क्रॉल करता रहेगा, उसका पैसा आराम से बन रहा है। अब इस समय जान लगानी पड़ रही है किसी को ऊपर सेल मार के नीचे, इंट्राडे वाले को अगर वो सेल मारता है तो जान लगानी पड़ रही है, उसका आसानी से पैसा बन रहा है। आज अगर उसका पैसा बना तो कल वो फिर तैयार रहेगा, नहीं भाई और कोई गिरेगा, वो देखेगा ढूंढेगा कौन सा शेयर गिर सकता है। जी आरवीएनएल गिर सकता है, पहले बहुत ज़्यादा भागा था। कोचिन शिपयार्ड गिर सकता है, बहुत ज़्यादा भागा था। ठीक है, तो ऐसे ही दिन किसी दिन लगाता है, नीचे की तरफ सेल मारना शुरू करता है। एक तो एफ आई बेच रहे हैं, एक फ्रस्ट्रेट रिटेल निवेशक जो लॉन्ग टर्म को सोच कर आया था उसका नुकसान देखने को मिला पोर्टफोलियो, वो भी कह रहा नहीं पूरा पोर्टफोलियो बेच दूंगा, अब नहीं छोड़ूंगा मैं। और एक रिटेल निवेश निवेशक फ्रेश सेल मार रहा है, मार्केट बचेगा कैसे मेरे भाई? एक लॉजिक है ना, ये इमोशन से नहीं चलता है जी। इमोशन से नहीं मतलब मैंने तो बड़ी रिसर्च करी एक शेयर के बारे में और बहुत बढ़िया शेयर, था वो तो गिर गया। अरे बड़े प्लेयर आया, उसके पास माल था, उसने बेच दिया, शेयर गिर गया। अभी कोई नहीं खरीद रहा है। आठ हज़ार से भी ज़्यादा कंपनियां हैं स्टॉक मार्केट के अंदर। आपको क्या मालूम है वो किधर की तरफ दाव खेलने वाले हैं। वो छोड़ दें आपके शेयर को जो आपने खरीदा हुआ, क्या करोगे आप, पड़ा रहेगा जी क्या करूं मैं। अरे मेरे भाई, एक कंपनी में पैसा नहीं लगाना होता, आराम से खरीदिए, बड़े प्यार के साथ खरीदिए जब अच्छी खासी गिरावट हो जाए। क्या करोगे कि यहीं पर खरीद लोगे, कहीं पर भी शेयर गिर जाएगा ज़बरदस्त, बड़ी दिक्कत होगी। एक बार में खरीदना ही क्यों, जब आपको दिख रहा है ऊपर आप फंस चुके हैं, ठीक है, और मार्केट लगातार गिर रहा है तो रुक जाइए। इसमें लॉजिक क्या है इसके अंदर बताइए ना, कोई अलग है क्या? जब अगर आपको क्लियर दिख रहा है कि मार्केट गिर रहा है, डेली बेसिस पे मेरा नुकसान दिखाई दे रहा है, मेरा भाई एक शेयर से भी टेस्टिंग होती है शेयर को खरीदने के लिए, और ये बड़ी टॉप की टेस्टिंग है कि एक शेयर खरीदा, देखिए कि वो PROFIT दिखाएगा क्या नहीं दिखाएगा। जब तक वो PROFIT नहीं दिखता है मत उसको छेड़िए मत। ये सबसे टॉप की टेस्टिंग है जो मैं करता हूँ। किसी भी शेयर को खरीदिए जो लगता है भाग सकता है, एक शेयर खरीदिए उसके अंदर खरीदा, अब देखिए उसका हाल जी वो तो आज खरीदा कल गिर रहा है, तो गिर रहा तो भाई एक खरीदो एक हज़ार खरीदो, एक हज़ार से तो और ज़्यादा नुकसान होगा। अब वो गिर रहा तो गिर जाने दो उसको, समझ में आता है। तो अभी ट्रेंड निगेटिव ही है, कब पॉजिटिव होगा नहीं मालूम है जी। अगले एक महीने ये भी नवंबर भी ऐसी जाएगा क्या, दिसंबर भी जनवरी भी ऐसी जाएगा, फरवरी में चढ़ेगा क्या मार्केट? कुछ कह पाना इस मामले में बिल्कुल गलत होगा। इस चीज़ की राय बिल्कुल भी नहीं दी जा रही है कि कल भागने वाला है कि नहीं भागने वाला है, ठीक है। हाँ, सस्ते शेयर आपको मिलते हैं, सिंपल फंडा है, अपना मूड बनाइए, देखिए कि, कि भागे हैं क्या नहीं भागे हैं। बहुत सारे शेयर्स हैं, अब देखिए आप समझ ही नहीं पा रहे। अभी थोड़े दिनों पहले आर बी एन एल पंद्रह बीस रुपये का शेयर था, अभी साढ़े चार सौ रुपये के आसपास है। भाई क्या लग रहा है आपको बताइए ना। तीस रुपये का I P O का भाव था इरेडा का, अभी दो सौ रुपये पे क्या लग रहा है आपको? जी वो तो सौ रुपये पे होता तब भी ठीक था। यही तो बात समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। तेजी हिसाब से ज़्यादा बनी है, हिसाब से ज़्यादा बनी है जी, तो करेक्ट होगा। औकात पे आएंगे अपनी, औकात से ज़्यादा भाग गए थे ना, औकात तो उतनी थी नहीं, औकात से ज़्यादा भाग गए, तो फिर कहाँ पर आएंगे, एक्चुअल वैल्यू पर को टच करेंगे, उसके बाद फिर दोबारा से आगे भागना शुरू करेंगे। चलिए, तो समझ में आ गया मार्केट के अंदर। चलिए अब उस शेयर के बारे में देख लेते हैं जो जिसके रिजल्ट्स आए हैं और एफ आई उसके अंदर खरीदारी कर रहे हैं, और वो अभी भागा भी नहीं है, पूरा मार्केट भागा, वो शेयर अभी नहीं भागा है। चलिए, जिस शेयर की हम बात करने वाले हैं उसका नाम है अशोक लेलैंड। दो सौ इक्कीस रुपये का भाव है। आज देखेंगे तो पूरा मार्केट ज़्यादातर शेयर गिरे हुए थे, इसके अंदर थोड़ी तेज़ी बनी है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इस कंपनी के रिजल्ट्स देखने के बाद कल ही तेज़ी बनने वाली है, ट्रेंड अभी नीचे की साइड में है, लेकिन हाँ ये शेयर अभी उतना नहीं भागा है जितने की दूसरे शेयर भाग चुके हैं, ठीक है। मार्केट कैप भी अगर इस कंपनी का देखेंगे सिक्सटी फाइव करोड़ का है। ऐसा नहीं कि ये पूरा एकदम रॉकेट बन जाएगा, लेकिन हाँ इसके अंदर कैपेबिलिटी है कि ये पैसा यहाँ से आपका अच्छा खासा तीन सौ बीस रुपये तक के, साढ़े तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये तक के भी टारगेट आने वाले टाइम में कंपनी आपको दिखा सकती है, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर आपको क्या देखना चाहिए, सबसे पहले पाँच साल का चार्ट पैटर्न देखें जी। यहाँ तो अभी तेज़ी तेज़ी है पिछले पाँच साल से, तो उससे पहले भी देखिए थोड़ा सा, ठीक है। उससे पहले आप देखेंगे कोई ख़ास तेज़ी अभी नहीं बनी हुई है, ठीक है। पाँच साल की भी अगर बात करते हैं तो देखिए कोई ख़ास तेज़ी नहीं है अगर इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो। अस्सी रुपये के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो देख लीजिए यहाँ पर कि इसके अंदर लगभग 200 परसेंट के रिटर्न अभी बने हैं, ठीक है। लेकिन शेयर काफ़ी समय से रुका हुआ है, उतनी तेज़ी नहीं बनी है जितनी बननी चाहिए, जैसे कि और दूसरे शेयर के अंदर तेज़ी बनी है, ठीक है। तो अगर इस शेयर की अगर हम बात करते हैं तो आने वाले टाइम में अच्छा पैसा आपको बना के दे सकता है। पिछले छः महीने से देखिए तेज़ी बना के ऊपर से नीचे ही करेक्शन देखने को मिल रहा है। तो देखें दो सौ चौंसठ रुपये इसने मारा है। सबसे पहले तो दो सौ चौंसठ ही टच करेगा आने वाले टाइम में। ज़्यादा गिरावट देखने को शायद यहाँ पर ना मिले। स्टॉक मार्केट है, कहा कुछ नहीं जा सकता है। फिलहाल एक महीने के अंदर देखेंगे कहाँ तक नीचे गया था, ये दो सौ आठ रुपये तक गया था। बड़ी गिरावट जब हो जाती है तो बड़ा प्लेयर कहीं ना कहीं सस्ते दाम पर खरीद लेता है। नीचे की साइड में शेयर को सौ रुपये से भी नीचे से कवर किया जा रहा है। डेढ़ सौ रुपये के आसपास लगातार आपको बताया कि अच्छा पैसा बन सकता है। डेढ़ सौ रुपये से बड़े प्यार के साथ दो सौ सत्तर रुपये तक के टारगेट आपके बन गए, कितनी अच्छी बात, वो भी बढ़िया कंपनी के अंदर। देखिए पैसा तो किसी भी कंपनी के अंदर बन सकता है, ठीक है, लेकिन बड़े प्यार के साथ अगर 30-35 परसेंट के रिटर्न अगर बढ़िया कंपनी से बन जाए ना तो काम हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पर ज़्यादा पैसा लगाया जा सकता है। रिस्की टाइप में कितना भी आपको वो कई गुना पैसा करके दे दे, लेकिन आप सारा पैसा नहीं लगा सकते। स्टॉक मार्केट का रूल है, इसको फॉलो करना पड़ेगा, नहीं फॉलो करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। चलिए दिखा देता हूँ इस कंपनी के फंडामेंटल्स और कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न, जहां पर एफ I लगातार माल खरीद रहे हैं। लीजिए यहाँ पर काफ़ी समय से कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम है, 51.52%, कम नहीं हुई है, बढ़िया है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं एफ I S की होल्डिंग कितनी हो गई है, 24.39%। बेच कौन रहा है आपको मालूम ही है, सबसे छोटी और कमज़ोर कड़ी कौन सी है, रिटेल निवेशक की। अगर रिटेल निवेशक माल बेच रहा है और कोई बड़ा प्लेयर खरीद रहा है तो समझिए कि उस शेयर के अंदर कुछ पैसा बन सकता है आपका आने वाले टाइम में, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कभी तेरह परसेंट की हिस्सेदारी इसकी होती थी, कितनी, तेरह परसेंट की, उसके बाद पंद्रह परसेंट, फिर सत्रह परसेंट, लगातार यहाँ पर देखिए अपनी खरीदारी, ऐसा नहीं कि लगातार है, बीच बीच में कम भी कर लेते हैं, तो बीच बीच में गिरावट भी देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी देखिए जैसे कि पूरा बेच ही रहे हैं तो हो सकता है अभी बेच दिया हो अक्टूबर के मंथ मंथ में, ये सितंबर तक का डेटा मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दोबारा खरीद नहीं सकते। एक हिंट तो आपको मिल गई है कि शेयर में इंटरेस्ट तो है, चौदह परसेंट फिर नीचे होने के बाद भी देखिए कितना हो गया, चौबीस परसेंट हो गया, ठीक है। तो बीच बीच में बेच देते हैं लेकिन खरीद लेते हैं फिर दोबारा से, ठीक है। तो चाहो तो शेयर पर आप फोकस कर सकते हो, बढ़िया शेयर मुझे लग रहा है जी। इस कंपनी के रिजल्ट्स आए कैसे आए उसको भी देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, एक साल पहले इस कंपनी का रेवेन्यू कितना आता था, ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ का। उसके बाद कितना हो गया, ग्यारह हज़ार तिरानवे करोड़ का। उसके बाद तेरह हज़ार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ का, उसके बाद दस हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ का। तो क्वार्टरली बेसिस पे अच्छी परफॉर्मेंस है, ग्यारह हज़ार एक सौ अड़तालीस करोड़। और एक साल पहले चले जाते हैं तो ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस था, उसके अपेक्षा थोड़ा कम है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दबाव देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली बेसिस पे परफॉर्मेंस अच्छी है, इस वाले क्वार्टर से गिरी हुई परफॉर्मेंस है, सारी चीज़ें आपको देखनी चाहिए। चलिए अब आगे हम देख लेते हैं कि कंपनी का ऑपरेटिंग PROFIT बड़ा ही शानदार है, कितना। तो दोस्तों देख लीजिए कंपनी का ऑपरेटिंग PROFIT कितना है, 2040 करोड़ का। कितना? 2040 करोड़ का। उससे पहले कितना था? एक हज़ार आठ सौ अड़सठ करोड़ का। उससे पहले 2600 करोड़ का। उससे पहले देखेंगे 1900 करोड़ का, उससे पहले 1870 करोड़ का। तो पिछले काफ़ी सारे क्वार्टर्स में अगर देखें हम तो एक क्वार्टर में थोड़ा सा ज़्यादा था, बाकी के क्वार्टर से अच्छी परफॉर्मेंस है। तो परफॉर्मेंस हम ख़राब नहीं बोल सकते हैं, परफॉर्मेंस अच्छी ही है, ऑपरेटिंग PROFIT इतना शानदार कंपनी ने दिखाया है। चलिए और अच्छी बात यहाँ पर क्या देखने को मिल रही है कि कंपनी के अंदर अगर हम देखें PROFIT बिफोर टैक्स एक हज़ार अठहत्तर करोड़ का, कितना? एक हज़ार अठहत्तर करोड़ का है, ठीक है। उससे पहले कितने का था? नौ सौ सत्ताईस करोड़ का। तो अगर यहाँ पे देखें नेट PROFIT सात सौ सड़सठ करोड़ का है, उससे पहले पाँच सौ इक्यावन था, उससे पहले नौ सौ चौंतीस, छः सौ नौ करोड़। लेकिन ये अदर इनकम से थोड़ा सा यहाँ पर जुड़ा है, ठीक है। अदर इनकम कितना जुड़ा है इसमें? दो सौ पैंतालीस करोड़, ठीक है। उससे पहले देखेंगे किसी में भी अदर इनकम नहीं जुड़ा है, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली देखें तो कोई बात नहीं, अदर इनकम जुड़ के भी अच्छा ही PROFIT हम बोलेंगे कंपनी का, यहाँ पर इतना ख़राब हम नहीं बोलेंगे। तो ओवरऑल मिला के देखेंगे परफॉर्मेंस के अंदर सुधार देखने को यहाँ पर मिल रहा है, तो चाहो तो इस शेयर पे आप फोकस कर सकते हो। चलिए अगला एक शेयर और देख लेते हैं, टाटा मोटर्स, जिसके रिजल्ट्स थोड़े से कमज़ोर आए हैं। दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स की। तो सबसे पहले समझ लीजिए कि टाटा मोटर्स जितना ज़्यादा गिरेगा उतना आपका फ़ायदा है, रिजल्ट्स कमज़ोर आ जाते हैं तो आपका फ़ायदा है। इस चीज़ को मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, अच्छी कंपनी के रिजल्ट्स ख़राब आना आपके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि शेयर के अंदर गिरावट के चांस रहते हैं और गिरावट आपको चाहिए एक अच्छी कंपनी के अंदर, तभी आपका पैसा बनेगा। क्योंकि एक अच्छी कंपनी के अंदर पैसा लगा के आप बड़े प्यार के साथ रात को सो जाते हैं आराम से, आपको दिक्कत नहीं होती है। दिक्कत कहाँ होती है? जहाँ पर रिस्की टाइप शेयर रहता है, कहीं ज़्यादा बड़ी गिरावट तो ना हो जाए, ठीक है। तो टाटा मोटर्स की बात करें आठ सौ तीन रुपये के आसपास है, जो हाई इसने मारा है आने वाले टाइम में टूट सकता है एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये का। जब ये टूटेगा बारह सौ रुपये तो पचास परसेंट के रिटर्न बनेंगे। याद रखिएगा, जब आने वाले टाइम में बारह सौ रुपये जाएगा पचास परसेंट के रिटर्न बनने वाले हैं। Tyagi Trading Tips अगर ऊपर की साइड में ये नहीं भागा तो बहुत अच्छी बात है, ऊपर ना जाए। अगर ये शेयर यहाँ से नीचे गिर जाए, ये शेयर यहाँ से नीचे गिर जाए, आठ सौ रुपये पे है, आठ सौ से नीचे चला जाए और ये फिर यहीं पर आ जाए आठ सौ रुपये पे, तो आपकी ये तो इतना पैसा बनेगा बहुत ज़्यादा। बस आपको टुकड़ों टुकड़ों में खरीदना है। नौ सौ पे फंसे हैं, आठ सौ फंसे हैं, हर पचास रुपये की गिरावट पे, तीस रुपये चालीस रुपये की गिरावट पे थोड़ा थोड़ा खरीदिए, इकट्ठा कीजिए और इस रूल को तोड़ना मत। ये रूल ऐसा है, गिरावट से पैसा बनता है इस रूल से कि जहाँ से खरीदना शुरू कर रहे हैं वहीं तक खरीदना है आपको।
नीचे की तरफ जितना जाता है थोड़ा थोड़ा खरीदते रहें, यहाँ तक आ जाएगा, यू शेप बनाता है अच्छी कंपनी जो होती है, बढ़िया कंपनी गिरने के बाद यू शेप बनाती है। आप 800 फंसे हो, 900 पे फंसे हो, नीचे की तरफ गिरने दें, जितना ज़्यादा नीचे गिरेगा आप थोड़ा थोड़ा, अब ये नहीं कि एक एक दो दो रुपये की गिरावट पे आप खरीद रहे ना, कम से कम पचास रुपये की चालीस रुपये की गिरावट पे जाने दें, नीचे की साइड में पाँच सौ रुपये भी जाए चार सौ भी जाए जाने दें जी, इतना तो नहीं जाएगा अब, ठीक है, जाएगा नहीं जाएगा वो मार्केट डिसाइड करेगा। आप अपना रूल मत बनाइए कि यहाँ से नीचे नहीं जाएगा खरीद लूँ कितना भी, फिर टूट जाओगे, बिखर जाओगे। आपने सोचा था इतनी बड़ी तेज़ी बनेगी, नहीं, तो यही मत सोचिए कि कितनी बड़ी गिरावट होगी, गिरावट जितना आप सोच रहे हो उससे बड़ी हो सकती है। और पहली बात तो गिरावट क्यों नहीं होगी, जब इतनी बड़ी तेज़ी बनी है तो गिरावट को आप रोक सकते हो, ठीक है, नहीं रोक सकते। इसलिए बिल्कुल भी ये चीज़ ना करें कि गिरावट नहीं हो सकती है। बढ़िया तरीका है, अच्छी कंपनी के अंदर यू शेप बनेंगे बार बार। देख लीजिए एक साल के अंदर ही चार्ट पैटर्न है इसका, आप उठा के देखिए, ठीक है। अब छः महीने का चार्ट पैटर्न देखिए तो बीच बीच में गिरेगा फिर तेजी, फिर गिरेगा फिर तेजी। अब देखिए गिरा गिर रहा लगातार लगातार लगातार, ठीक है, गिर जाने दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बढ़िया कंपनियां हैं, अच्छा कंपनी का देखिए PROFIT एक ठीक है, लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए उससे डरना नहीं। देखिए टाटा मोटर्स का यहाँ पर देखेंगे रिजल्ट, नेट PROFIT डाउन हो गया ग्यारह परसेंट, रेवेन्यू तीन थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, तो क्या हो गया, हो जाने दीजिए, ठीक है। कंपनी का आप देखिए कंपनी का PROFIT भी तो अच्छा है, दिखाता हूँ अभी रेवेन्यू दिखाता हूँ, देखिए कितना इस कंपनी का है। चलिए बात करते हैं टाटा मोटर्स की, तो एक साल पहले इस कंपनी का रेवेन्यू था एक लाख पाँच हज़ार करोड़ का, उसके बाद एक लाख दस हज़ार करोड़ का, उसके बाद एक लाख उन्नीस हज़ार करोड़ का, उसके बाद थोड़ी गिरावट हो जाती है। देखिए अब यहाँ पर देखिए एक लाख उन्नीस हज़ार करोड़ से धीरे धीरे गिरावट शुरू हुई है। देखिए रेवेन्यू के अंदर एक लाख आठ हज़ार करोड़, एक लाख एक हज़ार करोड़, तो कम नहीं है, ये भी काफ़ी अच्छा ही है। लेकिन ऑपरेटिंग PROFIT देखेंगे बारह हज़ार करोड़ का है, उससे पहले देखिए सत्रह हज़ार करोड़ का, एक साल पहले तेरह हज़ार करोड़ का था, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान आपको देना होगा। तो पिछले क्वार्टर में PROFIT देखिए काफ़ी गिर गया है, क्वार्टरली देखें तो पाँच हज़ार छः सौ करोड़ से तीन हज़ार चार सौ करोड़ हो गया, तो घबराने वाली तो बात है। शेयर के अंदर वो दिख भी रहा है, उससे पहले सत्रह हज़ार करोड़ था, एक साल पहले कितना था, तीन हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ का, कितना, तीन हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़ का। क्वार्टरली भी गिरावट है और देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी गिरावट है। तो गिरने दीजिए शेयर को, जितना ज़्यादा गिरेगा उतनी ही आपकी मौज आने वाली है। बढ़िया है, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ये गिर सकता है क्या, देखिए ऑलरेडी गिर चुका है और गिर जाएगा थोड़ा सा। जी क्या आप पक्का बता दीजिए गिर जाए तो हम सेल मार लेंगे। देखिए यहाँ पर ये सारी जानकारी मैं आपको नहीं देता हूँ कि इंट्राडे के अंदर यहाँ पर प्योर है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए करना है, सेल वगैरह मारना है, मार्केट का आपको एंजॉय लेना है, वो आप अपने से कीजिए। अगर आपको लगता है ठीक है, किसी दिन फंस जाओगे, परेशान हो जाओगे। देखिए ये डिसाइड आपको खुद करना है, मैं इस चीज़ की राय नहीं देता हूँ, क्योंकि सेल मार के एक आदत भी बन जाती है कभी-कभी, फिर खरीदने का मन नहीं करता है। तो अपना एक रूल बनाइए, मन नहीं है अभी मार्केट गिरा, गिर जाने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कभी तो चढ़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपने आदत बना ली है कि कभी कोई न्यूज़ सुनकर एकदम सेल मारना है, PROFIT ले तो सकते हो, ऐसा जो मार्केट चल रहा है ऐसे में तो सेल खूब मार रहे हैं लोग, ठीक है, लेकिन फंस मत जाइएगा। पता चला जिस दिन आपने सेल मारी उस दिन ही ऊपर नीचे कुछ हो गया, फिर अगले दिन का पता नहीं आपका, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ जानकारी थी आपको होनी चाहिए। तो रिजल्ट्स थोड़े से कमज़ोर बोलेंगे, कमज़ोर तो कुछ ज़्यादा ही बोलेंगे, फिलहाल गिरावट देखने को मिल सकती है। चलिए आने वाले टाइम में फिर अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं। देखिए पहले भी आप अगर देखेंगे तो कंपनी बड़ा बड़ा नुकसान दिखा रही थी, ठीक है। देखिए बड़ा बड़ा नुकसान, 4400 करोड़ का नुकसान, नुकसान, 1400 करोड़ का नुकसान, बड़ा बड़ा नुकसान दिखाने के बाद कंपनी ने फिर अचानक अच्छा PROFIT भी दिखाया और बीच बीच में देखिए PROFIT गिर जाता है फिर बढ़ जाता है। यहाँ पर देख लीजिए दो क्वार्टर में कितना, 3300 करोड़, 3800 करोड़, उससे पहले देखेंगे 5000 करोड़ का था, उसके बाद सीधा देखिए 3300 करोड़, 3800 करोड़ से 7000 करोड़ का PROFIT हो गया। तो PROFIT ऊपर नीचे होते रहते हैं। वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।